हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Gupta, team physics CLC Sikar. तो दंगल का जो आठवां टेस्ट है इसका हम यहाँ डिस्कशन करने जा रहे हैं। CLC के द्वारा जो प्रयास चल रहा है आपकी NEET की तैयारी को पुख्ता करने के लिए, वो प्रयास शुरू हुआ था सबसे पहले बायोकेम डीटीएस से, उसके बाद आपका आया था फिजिक्स इको, देन उसके बाद आपकी चली थी DCM Test Series, और उसके बाद हम उसी तैयारी के आखिरी पड़ाव पर आ चुके हैं। और वो प्रयास जो CLC का है वो है दंगल टेस्ट सीरीज, जिसमें आपके फुल सिलेबस टेस्ट चल रहे हैं। सात टेस्ट आप दे चुके हैं, ये आपका आठवां टेस्ट है। उम्मीद करता हूँ इस टेस्ट को आपने काफ़ी अच्छे से दिया होगा, काफ़ी इजी क्वेश्चन इसमें थे, आपने अच्छे से अटेम्प्ट किए होंगे और आपके बहुत अच्छे नंबर भी आ रहे होंगे। तो शुरुआत करते हैं बच्चों डिस्कशन की। यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं हमारे दंगल08 के सॉल्यूशन की। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें आपको एक ग्राफ दिया हुआ है पोटेंशियल एनर्जी और एक्स के बीच में, और आपसे फोर्स और एक्स का वेरिएशन पूछा है। तो देखो फोर्स को हम कैसे लिखेंगे, minus d U by d x, ठीक है। तो अब इस केस में ये चीज क्या होती है, ये चीज होती है स्लोप, यानी कि स्लोप का नेगेटिव। अब यहाँ पे जब जीरो से एक्स वन तक स्लोप क्या है, ये स्लोप है पॉजिटिव। स्लोप को अगर अपन एम से लिखें तो ये वाला स्लोप कैसा है, ये वाला एम है पॉजिटिव, और ये वाला स्लोप कैसा है, ये एम है नेगेटिव। तो पॉजिटिव जब स्लोप होगा तो फोर्स नेगेटिव होगा, और यहाँ स्लोप थ्रू आउट कांस्टेंट है ना, तो इसका मतलब कांस्टेंट स्लोप पॉजिटिव है, इसलिए फोर्स नेगेटिव आएगा। तो अपना ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, वन। और यहाँ एक्स वन से एक्स टू तक स्लोप क्या है, ये स्लोप है जीरो, स्लोप जीरो मतलब फोर्स भी जीरो। ओके, तो ये सिंपल आपको you x graph से एफ एक्स ग्राफ बनाना था, फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक क्रिस्टल के लिए जो लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट है वो एक डायरेक्शन में तो अल्फा वन है, दूसरी डायरेक्शन जो इसके परपेंडिकुलर है उसमें अल्फा टू है। तो इसके लिए जो लीनियर वॉल्यूम एक्सपेंशन कोएफिशिएंट होगा वो क्या होगा। देखो हमें ये पता है कि वॉल्यूम एक्सपेंशन कोएफिशिएंट जो होता है, है ना, मान लो कोई भी हमारे पास सॉलिड है इस तरह से, ठीक है, तो इस डायरेक्शन को मैं एक्स मान लेता हूं, इसको वाई मान लेता हूं और इसको जेड मान लेता हूं, ठीक है। तो x direction suppose alpha x हो, वाई में अगर अल्फा वाई हो और जेड में अगर अल्फा जेड हो, तो गामा वॉल्यूम एक्सपेंशन कोएफिशिएंट आप कैसे लिखेंगे, अल्फा एक्स, अल्फा वाई और अल्फा जेड। अब alpha x, alpha y, alpha z ये आपको यहाँ पे दिए हुए, ठीक है।
अब इसमें हमें ये बताना है कि लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट एक डायरेक्शन में तो अल्फा वन है और उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अल्फा टू है, ठीक है। तो इस केस में हम मान लेते हैं, चलो अल्फा, इसमें देखो ऑप्शन जो है ना वो इस तरह से अल्फा वन अल्फा टू, तो कम से कम तीन अल्फा आने चाहिए ना। इसमें अल्फा वन अल्फा टू दो बार ये, ये गलत हो गया। इसमें चार बार जाएंगे, तीन तो अल्फा वन और एक अल्फा टू, ये भी गलत हो गया। अब ये alpha one plus two alpha two ये सही हो सकता है, कैसे? देखो मैं इस अल्फा वाई को मान लेता हूँ अल्फा वन, अल्फा एक्स को मान लेता हूँ अल्फा टू और अल्फा जेड को भी मैं क्या मान लेता हूँ अल्फा टू। तो ये अपना ऑप्शन बन जाएगा अल्फा एक्स यानी कि alpha two plus alpha one plus alpha two, तो क्या हो जाएगा two alpha two plus alpha one, आपका थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके, फिर इसके बाद हम आते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे, इसमें आपको बोला है कि एक जो गैस है आइडियल गैस, वो पी स्क्वायर we का रिलेशन फॉलो करती है। जब फाइनल वॉल्यूम थ्री we हो जाता है तो टेम्परेचर कितना होगा। तो इसमें देखो जो इक्वेशन आपको गिवन है ना, P square V equals to constant, इसको अपन टी और वी की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो पी को क्या लिखोगे, N R T upon V का square equals to V constant, तो ये हो जाएगा T square upon V is constant, तो T directly proportional to root V, है ना। अब आपने जब वॉल्यूम को ट्रिपल कर दिया तो इक्वेशन क्या हो जाएगी, T upon T dash is proportional to root V upon root three V. तो टी डैश कितना हो जाएगा, ये प्रोपोर्शनल के इक्वल आ जाएगा। टी डैश कितना हो जाएगा, root three times of T, ठीक है। तो इससे अपन ने ये रिलेशन बना लिया, फिर इसमें वैल्यू डाल दी यहाँ पे वॉल्यूम की, तो टी डैश बराबर रूट थ्री टी। कोई कंफ्यूजन इसमें? आगे बढ़ते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि हाइड्रोजन एटम के लिए लाइमन सीरीज की फर्स्ट वेवलेंथ और हाइड्रोजन के जैसा ही कोई आयन है उसकी बामर सीरीज की सेकंड वेवलेंथ, सेकंड लाइन की जो वेवलेंथ है वो इक्वल है। तो जो नया एटम आप ले रहे हो, जो हाइड्रोजन जैसा आयन है, उस, उसमें एटॉमिक नंबर क्या होगा। तो देखो हमें पता है वन अपॉन लैम्डा क्या होता है, R Z square one upon N one square minus one upon N two square, ठीक है। अब ये लाइमन हाइड्रोजन के लिए आप इसको लैम्डा एच टू कर दो, ठीक है, या लैम्डा वन कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। आर हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन। अब लाइमन सीरीज की फर्स्ट वेवलेंथ का मतलब होता है टू से वन में ट्रांजिशन, है ना। तो ये one square minus two square, ये कितना आ जाएगा आर, और ये आ जाएगा one minus one by four यानी कि three by four, first equation. फिर दूसरा कोई दूसरा आयन था, उस आयन के लिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon lambda two R Z square. अब इसके लिए क्या बोला है, बामर सीरीज की सेकेंड वेवलेंथ, बामर सीरीज की सेकेंड वेवलेंथ का मतलब क्या होता है, फोर से टू में ट्रांजिशन। बामर सीरीज मतलब टू में आना, सेकेंड वेवलेंथ मतलब फोर से टू में आना। तो इसके लिए क्या हो जाएगा अपने पास, two square minus four square. तो इसको मैं ऐसे लिखता हूं R Z square by four common लिया और ये थ्री बाई फोर इधर वापस आ जाएगा। अब हमको बोला है कि लैम्डा वन और लैम्डा टू इक्वल है, तो लैम्डा वन की वैल्यू क्या है, फोर। इसका मतलब ये हुआ तो हम बोल सकते हैं कि वन अपॉन लैम्डा वन और वन अपॉन लैम्डा टू भी आपस में इक्वल होने चाहिए, यानी कि थ्री आर बाई फोर और ये आ जाएगा R Z square by four three by four. तो थ्री बाई फोर से ये कटेगा, आर से आर कटेगा, तो z बराबर टू। तो मेरा ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसका, फोर्थ का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। ओके, ये आपका बिल्कुल इजी क्वेश्चन हो गया। आगे बढ़ते हैं फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि जब एक कैपिलरी ट्यूब को हम लिक्विड में डुबोते हैं तो लिक्विड ना तो ऊपर जाता है ना नीचे आता है। इसका मतलब इसमें क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो पॉसिबिलिटी इसकी क्या क्या हो सकती है वो अपन ऑप्शन पढ़ते हैं इसके। सबसे पहले इसमें दिया आपको कि जो सरफेस टेंशन है वो जीरो हो सकता है, ऐसा नहीं है, है ना। एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट 90 होना चाहिए, बिल्कुल ये बात सही है। देखो जब भी आप किसी लिक्विड में किसी कैपिलरी को डुबोते हो और लिक्विड ना तो ऊपर जा रहा है नीचे आ रहा है, है ना, तो इस केस का मतलब क्या है कि जो एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट है, ये जो एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट है ये थीटा जरूर 90 बनेगा, ठीक है। तो थीटा 90 होने की वजह से आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका कि एंगल 90 होगा और सरफेस टेंशन बहुत ज्यादा होगी, 90 हो सकता है, हो सकता नहीं, कंफर्म 90 ही होगा, तो अपना ऑप्शन नंबर फर्स्ट से हो जाएगा ओनली बी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम सिक्स क्वेश्चन पे। सिक्स क्वेश्चन में आपको एबीसी वोल्ट मीटर का प्रतिरोध क्रमशः, ये आपको तीन वोल्ट मीटर दिए हुए एबीसी, जिनके रेजिस्टेंस आपको आर, 1.5 आर और थ्री आर दिए हुए हैं, ठीक है। फिर ये बोल रहे हैं कि जब पोटेंशियल डिफरेंस आप एक्स और वाई में अप्लाई करते हो तो उस केस में वोल्ट मीटर की रीडिंग VA, VB और VC क्या होगी। चलो एक बार हम क्या करते हैं, इन इंस्ट्रूमेंट को इनके रेजिस्टेंस से रिप्लेस कर दो। ए का रेजिस्टेंस कितना है आर, बी का कितना है 1.5 आर, और सी का कितना है, सी का है थ्री are, ठीक है। अब देखो हमेशा ध्यान रखना, जो पोटेंशियल आपने अपनाई गया वो कुछ तो यहाँ पे डिवाइड होगा V1 और कुछ यहाँ डिवाइड होगा V2। अब हम ये देख लेते हैं कि इस कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस कितना आ रहा है। तो इस कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस कितना आएगा, 1.5 आर थ्री आर, और दोनों को ऐड करोगे तो कितना रहेगा, 4.5 आर इधर आ जाएगा, तो ये कटेगा तीन बार, तीन से तीन, तो आर आ जाएगा। तो इस कॉम्बिनेशन का इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना आ रहा है, आर. आर आने का मतलब क्या हुआ कि जो भी वोल्टेज आप डिवाइड करोगे वो V1 V2 भी इक्वल होंगे। देखो रेजिस्टेंस आर के साथ सीरीज में एक आर जुड़ा हुआ है, इसलिए ये दोनों रेजिस्टेंस इक्वल है तो V1 V2 भी इक्वल होंगे, है ना। इसका मतलब है ना V1 V2 equal होंगे तो V1 V2 equal, इसका मतलब जो V1 का ड्रॉप है वही V2 के बराबर, और V2 तो इन दोनों पे सेम होगा ना, पैरेलल कॉम्बिनेशन में वोल्टेज सेम होता है, इसलिए इन दोनों का वोल्टेज तो आपस में सेम हमेशा ही होगा। और ये रेजिस्टेंस R के बराबर भी था, इसलिए V1 और ये, ये दोनों के वोल्टेज ड्रॉप भी आपस में सेम है, मतलब तीनों के वोल्टेज आपस में सेम हो जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ, है ना, इसका मतलब VA बराबर VB बराबर VC। ये जो VB और VC है ना वो V2 के बराबर होगा, ठीक है। V1 तो किसके बराबर होगा, इसके बराबर, और VB और VC किसके बराबर होंगे, V2 के बराबर, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा इसका। अगला आता है सेवंथ। सेवंथ में आपको सही स्टेटमेंट बताना है। ये बोल रहे हैं कि magnitude of instantaneous velocity of particle is equals to speed. देखो किसी पार्टिकल के लिए जो कण की प्रारंभिक तात्क्षणिक चाल होगी, है ना, यानी कि इंस्टेंटेनियस स्पीड की जो वैल्यू होगी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की जो वैल्यू होगी वो उसकी स्पीड के इक्वल होगी। ये बिल्कुल सही बात है, है ना भाई। किसी भी टाइम पे आप जो वेलोसिटी की वैल्यू होती है उसी को हम इंस्टेंटेनियस स्पीड बोलते हैं। इंस्टेंटेनियस स्पीड और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी हमेशा सेम होती है। अगला स्टेटमेंट कि जो एवरेज वेलोसिटी है वो एवरेज स्पीड के इक्वल होगी किसी इंटरवल में, ऐसा जरूरी नहीं है। ऐसा होने के लिए एक कंडीशन होती है कि डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस सेम होना चाहिए, लेकिन हमें यहाँ पे ये कंफर्म नहीं है कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम है, इसलिए स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। फिर तीसरे में बोल रहे हैं कि ऐसा पॉसिबल है कि पार्टिकल की वेलोसिटी तो स्पीड तो जीरो हो, स्पीड हमेशा जीरो रहे बट एवरेज स्पीड जीरो नहीं आए, ये भी गलत है भाई। जब स्पीड ही जीरो है हमेशा के लिए, मतलब पार्टिकल रुका हुआ है, जब पार्टिकल रुका हुआ है तो उसकी कोई डिस्टेंस भी नहीं आएगी, तो उसकी एवरेज स्पीड भी जीरो ही आएगी। जबकि बोल रहे हैं कि ऐसा पॉसिबल है कि स्पीड तो जीरो हो जबकि एवरेज स्पीड नॉन जीरो हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है, दोनों एक साथ जीरो ही होंगे वो। और फोर्थ, कि it is possible to have situation in which the speed of particle is never zero but the average speed in an interval is zero. तो ये बोल रहे हैं कि ऐसी कोई स्थिति संभव है जब कण की चाल कभी शून्य न हो। भाई चाल तो कभी शून्य न हो, परंतु एक विशेष समयांतराल में औसत चाल शून्य हो जाए। देखो औसत चाल कभी, अगर चाल कभी शून्य नहीं है ना, तो औसत चाल यानी कि एवरेज स्पीड कभी जीरो हो ही नहीं सकती, ठीक है, क्योंकि अगर पार्टिकल की स्पीड है तो इसका मतलब पार्टिकल कुछ तो डिस्टेंस कवर कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है एवरेज स्पीड भी कुछ तो आएगी सही, तो, तो इसलिए ये भी गलत हो जाएगा अपना। कौन सा स्टेटमेंट हो जाएगा इसका, फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं, ए और बी है ना। अब आपको दो वेक्टर दिए हुए हैं, ऐसा वेक्टर बताना है जिसका मैग्नीट्यूड तो बी के जैसा हो, डायरेक्शन ए के जैसी हो, ठीक है। तो मान लो सी कोई वेक्टर है, इसमें वैल्यू और डायरेक्शन ये मान ली। अब सी की डायरेक्शन किसके जैसी होनी चाहिए, बी के जैसी, सॉरी वैल्यू तो बी के जैसी और डायरेक्शन ए जैसी। बी की वैल्यू कितनी आएगी, इसकी वैल्यू आएगी 24 स्क्वायर प्लस 7 स्क्वायर, और ए के क्या आएगा three I plus four J divide by five, ये कितना आएगा twenty five three I plus four J divide by five, ये कटेगा तो पाँच तीन पंद्रह बीस, तो ये आएगा पंद्रह आई के प्लस बीस जे के, आठवें का ऑप्शन नंबर वन करेक्ट। फिर आते हैं नाइन्थ पे। नाइन्थ में आपको यहाँ पे एक सिस्टम दिया हुआ है जो कि रेस्ट पे है, और आपने ये बोल दिया कि रस्सी को अपन ने काट दिया, तो रस्सी को काटने के बाद आपको दोनों के आपको क्या बताना है, एक्सेलरेशन बताना है। तो देखो काटने से पहले की कंडीशन देख लेते हैं। इस रस्सी का टेंशन कितना आएगा, mg जितना, और इसमें वही टेंशन नीचे लगेगा, इसका खुद का टू एम जी भी लगेगा। तो स्प्रिंग का फोर्स कितना आएगा, स्प्रिंग का फोर्स आएगा T plus two M G, T कितना था M G plus two M G, तो टोटल थ्री एम जी आएगा इसमें ऊपर की तरफ। अब जैसे ही आपने रस्सी काट दी, रस्सी काटते ही ये टेंशन यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो। टेंशन जीरो होते ही देखो आप इस ब्लॉक को देखो तो इस पे केवल कौन लग रहा है, एम जी, ऊपर से टेंशन लग नहीं रहा है। तो इस ब्लॉक के लिए एक्सेलरेशन कैसा आ जाएगा, एक ही फोर्स लग रहा है डिवाइड बाय मास, तो ये आ जाएगा जी, किधर आएगा, डाउन, ठीक है। लेकिन ये वाला जो है इस पे देखना ऊपर की तरफ लग रहा है थ्री एम जी, स्प्रिंग का फोर्स कभी भी हाथों हाथ चेंज नहीं होता है, और नीचे कौन सा लग रहा है, इसका वेट टू एम जी, तो इसका एक्सेलरेशन क्या आएगा, इसका एक्सेलरेशन आएगा ऊपर की तरफ थ्री एम जी, नीचे की तरफ two M G, divide by total mass two M, तो ये कितना आया बेटा, जी बाई टू अप।
तो जो 2m वाला है, है ना, 2m वाले का तो क्या आएगा जी बाई टू अप और m वाले का g by two down, g down. तो नाइन्थ का कौन सा ऑप्शन होगा, फर्स्ट ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें, है ना। तो इसमें एक कंसेप्ट ध्यान रखना, स्प्रिंग का फोर्स कभी भी हाथों हाथ चेंज नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि स्प्रिंग का फोर्स उसके डिफॉर्मेशन पे डिपेंड करता है और डिफॉर्मेशन को चेंज होने में कुछ तो टाइम लगेगा, इसलिए कभी भी स्प्रिंग का फोर्स हाथों हाथ चेंज नहीं होता है। ओके बेटा, आगे बढ़ते टेंथ क्वेश्चन पे, एक बार ये सॉल्यूशन नोट कर लो आप। टेंथ क्वेश्चन की बात करेंगे, इसमें आपको एक ठोस चकती दी गई जिसको क्षैतिज सतह पर रेखीय वेग वी से लुढ़काया गया है, ठीक है। तो आपको एक खड़े आदमी के परितः ए बी के सी के वेग बताने, मतलब ग्राउंड के रिलेटिव आपको एक डिस्क रोल कर रही है, उसमें ए बी सी की वेलोसिटी आपको बतानी है ग्राउंड के रिलेटिव, ठीक है। तो देखो सेंटर की वेलोसिटी जो है ना वी, इस ए बी और सी तीनों पॉइंट को we velocity तो मिलेगी ही सही। अब ये प्योर रोलिंग कर रही है, यहाँ पे देखो विदाउट स्लिपिंग बोला है ना, इसका मतलब क्या है कि इसमें कोई भी स्लाइडिंग नहीं हो रही है, मतलब इसमें प्योर रोलिंग हो रही है। प्योर रोलिंग में एक और चीज क्या होती है, उसमें एंगुलर वेलोसिटी होती है, तो एंगुलर वेलोसिटी की वजह से ओमेगा आर पीछे मिलेगा इसको, इस कण को ओमेगा आर आगे मिलेगा और इस कण को ओमेगा आर इधर मिलेगा। अब प्योर रोलिंग में v बराबर ओमेगा आर होता है, तो ये भी v के बराबर है, ये भी v के बराबर है और ये भी v के बराबर है। तो ओवरऑल क्या होगा फिर देखो, अब यहाँ ओवरऑल देखें तो ये v और v cut जाएंगे, ये v और v जुड़ के कितना आएगा टू we, और ये इनका इफेक्टिव क्या आएगा रूट टू we. तो अपने आंसर आएंगे a का तो टू we है ना, b का रूट टू we और c का जीरो। तो मेरा सेकंड ऑप्शन इसका सही हो जाएगा टेंथ का। ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे इलेवेंथ क्वेश्चन पे, एक बार नोट करें यहां तक बेटा। इलेवेंथ क्वेश्चन में आपको एक रेजोनेंस ट्यूब एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है, इसमें आपको बताया कि अगर पहली जो रेजोनेंस लेंथ आती है वो 20 सेंटीमीटर पर आती है तो आपको दूसरी रेजोनेंस लेंथ कब मिलेगी, है ना। तो यहाँ पे सिंपल सा कंसेप्ट हम रेजोनेंस ट्यूब का देखें तो रेजोनेंस ट्यूब का कंसेप्ट क्या कहता है कि पहली रेजोनेंस लेंथ में ये इस तरह से स्ट्रक्चर होता है ना, पानी, ये लेंथ पानी यहाँ तक भरा हुआ है, ये L1 होती है। दूसरा जो रेजोनेंस लेंथ आएगी उसमें इस तरह से, ये इस तरह से होता है, ये होती है L2। तो L1 जो लेंथ है वो कितनी होती है, वो होती है लैम्डा बाई फोर, और L2 length कितनी होती है थ्री लैम्डा बाई फोर। मतलब मैं इसको थ्री एल वन बोल सकता हूँ। थ्री एल वन इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यहाँ पे आपको एंड करेक्शन को इग्नोर करना है, मतलब ये जो एंड करेक्शन होता है ना ई, इसको नहीं मानना है, इसको आपको जीरो मान लेना है, ठीक है। तो इसका मतलब L2 बराबर थ्री एल वन हो जाएगा, थ्री एल वन कितना था ट्वेंटी, तो ये आंसर कितना हो जाएगा सिक्सटी। सिक्सटी कहां से है, ये खुले सिरे से, यानी कि ओपन एंड से, तो खुले सिरे से सिक्सटी सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा इलेवेंथ का। ओके, उसके बाद ट्वेल्थ, ट्वेल्थ क्वेश्चन में आपको एक आइडियल गैस दिया हुआ है पी वी की पावर टू बाई थ्री, ये कांस्टेंट है, और इसमें आपको टेम्परेचर बताना है कि टेम्परेचर क्या होगा, और विस्तारित किया गया, विस्तारित मतलब आपको एक्सपेंशन वाला केस दिया हुआ है, वॉल्यूम बढ़ाना है, ठीक है। तो देखो आपने को जो रिलेशन दिया उसी को सॉल्व करते हैं। पी वी की power two by three is constant. अब इसको वापस वही वी ओ टी में कन्वर्ट कर लो, N R T upon V, V की power two by three is constant. तो ये क्या हो जाएगा, टी अपॉन वी की power one by three is constant. इसका मतलब T cube proportional to V, ऐसा बोल सकते हैं अपन, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं कि वॉल्यूम अगर बढ़ाओगे तो क्या होगा टेम्परेचर में। देखो इसका मतलब temperature is directly proportional to V की पावर वन बाई थ्री। अब वॉल्यूम अगर बढ़ेगा तो ऑब्वियस सी बात है टेम्परेचर भी बढ़ेगा। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो ट्वेल्थ का फर्स्ट ऑप्शन, ओके, नोट कर लो बेटा। थर्टीन की बात करते हैं। थर्टीन में आपको यहां दिया है कि एक सर्किट है, इसमें आपको बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस फोर ओम दिया है। आपको बोलना है कि आर की वैल्यू बतानी है ताकि मैक्सिमम पावर डिसिपेशन हो सके, ठीक है। अब देखो इन दोनों को देखना, ये दोनों कौन से कॉम्बिनेशन में सीरीज, ये हो जाएगा टू are, ये दोनों कौन से कॉम्बिनेशन में सीरीज, इन दोनों का भी टू are. अब आमने सामने वाले रेजिस्टेंस को देखना, ये आमने सामने एक दूसरे के, इनका मल्टीपल कितना आएगा two R into two R, यानी कि फोर are square. अब एक और आमने सामने वाले कौन है, ये दोनों, इन दोनों को देखना, इनका मल्टीपल कितना आएगा आर इंटू फोर आर, यानी कि फोर आर स्क्वायर आ गया। अब देखो ये फोर आर स्क्वायर, वो फोर आर स्क्वायर, तो ये दोनों आमने सामने के रेजिस्टेंस का मल्टीपल इक्वल है, मतलब इसमें यूजलेस कौन हो जाएगा फिर, ये जो सिक्स ओम है ये कोई काम का नहीं है, तो इसको हटा दूं मैं, तो फिर मेरे पास सर्किट कैसा बनेगा, देखो इस तरह से बन जाएगा। ये कितना था आर, ये कितना था टू are, ये था फोर आर और ये कितना है टू are. तो ये टोटल रेजिस्टेंस क्या आएगा, देखो ये, ये तो आएगा मेरे पास सिक्स are, ये कितना आएगा थ्री are, और इन दोनों के पैरेलल का इफेक्टिव कितना आएगा इन दोनों का आ जाएगा टू are. अब टू are और फोर ओम है ना, ये इंटरनल रेजिस्टेंस जो है वो कितना दिया आपको, फोर ओम दिया हुआ है। अब हमें ये पता है मैक्सिमम पावर डिसिपेशन की कंडीशन क्या होती है कि जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के इक्वल होना चाहिए। इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, चार ओम, और इंटरनल कितना, सॉरी हाँ इंटरनल चार ओम, एक्सटर्नल कितना है, एक्सटर्नल आया था इसका टू are, six और थ्री का पैरेलल में टू are आएगा, टू are, तो आर की वैल्यू कितनी आएगी इसमें, टू ओम। आपका ये सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा थर्टीन का। ओके, आगे बढ़ते हैं, एक बार इसका सॉल्यूशन नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लें बच्चों आप। आगे आते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन पे। फोर्टीन्थ क्वेश्चन में आपको एक रेडियो एक्टिव प्रोसेस गिवन है, इसमें आपको बताना है कि किस क्रम में आपको पार्टिकल मिले होंगे। तो सबसे पहले देखो, ये मास नंबर चेंज नहीं हुआ लेकिन एटॉमिक नंबर एक बढ़ गया। एटॉमिक नंबर एक कब बढ़ता है, जब बीटा माइनस निकलता है। तो ये दो ऑप्शन तो गलत हो गए। अब आते हैं अपने सेकंड और फोर्थ में से चेक करेंगे। फिर उसके बाद आपका जेड जो है वो दो कम हो रहा है, ये कब कम होता है, दो, जब अल्फा निकलता है, ये भी गलत हो गया। अब एक ही ऑप्शन बचा है मेरे पास, है ना। तो ये देखो अल्फा निकलता है तो जेड तो दो से कम होता है, ए चार से कम होता है। फिर उसके बाद आपके जेड माइनस वन निकल रहा, मतलब ना तो जेड चेंज हुआ ना ए चेंज हुआ, इसका मतलब गामा निकला होगा, तो अपना सेकंड ऑप्शन सही है। इसको क्रॉस चेक कर ले बस। बच्चों आते हैं हम हमारे नेक्स्ट 15 क्वेश्चन पे। 15 क्वेश्चन में आपको एक कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन आपको दिया हुआ है, उसके लिए आपको आउटपुट रेजिस्टेंस दिया हुआ है 500 किलो ओम, उसके लिए आपको करंट गेन अल्फा दिया हुआ है, लेकिन ये अल्फा तो कॉमन बेस का होता है ना, तो सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, ये अल्फा से बीटा निकालेंगे, है ना। तो हमें रिलेशन एक पता ही है ना, one upon alpha minus one upon beta equals to one, ये होता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपके पास पॉइंट नाइन, इससे आपके पास आ जाएगा one upon alpha minus one बराबर वन अपॉन बीटा, तो ये क्या हो जाएगा बीटा बराबर alpha upon one minus alpha, point nine eight divide by one point nine eight, solve करने पे कितना आएगा फोर्टी नाइन। अब देखो पावर का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर इंटू are, तो पावर गेन का फॉर्मूला हो जाएगा, इसी से बना दो, पावर की जगह पावर गेन, करंट की जगह करंट गेन लिख के स्क्वायर कर दो, और रेजिस्टेंस की जगह रेजिस्टेंस का गेन। पावर गेन कितना दिया आपको six point zero six two five ten to the power six, करंट गेन बीटा कितना आ रहा है, 49 आ रहा है, उसका स्क्वायर, और ए आर यानी कि आउटपुट रेजिस्टेंस कितना है 500 किलो ओम डिवाइड बाय आपके पास इनपुट रेजिस्टेंस कितना है, आ, ये बताना है, ठीक है। तो इससे आपके पास इनपुट रेजिस्टेंस जो आएगा 49 into forty nine into five ten to the power five divide by six point zero six two five ten to the power six, ठीक है। तो इससे ये तो पावर कट के यहाँ 10 बचेगा, ठीक है। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो आपके पास जो आंसर बनेगा वो अप्रॉक्स 198 यानी कि 200 के आसपास आ जाएगा ऑप्शन। तो आपका उसके पास का ऑप्शन 198 है, उसको आप टिक कर दें सॉल्व करने पे, ठीक है। तो फिफ्टींथ का फर्स्ट ऑप्शन इसमें आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, जब एक हाई एनर्जी यूवी फोटोन को इलेक्ट्रिक फील्ड में एंटर किया जाता है तो क्या होगा। देखो हाई एनर्जी का यूवी फोटोन है तो उस केस में देखो कोई भी फोटोन हो, है ना, फोटोन का एक बेसिक नेचर होता है, है ना, कि फोटोन का चार्ज जीरो होता है। भाई फोटोन का charge zero, rest mass zero अपन लेते ही है ना। तो जब चार्ज जीरो है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसको कुछ भी नहीं करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड केवल चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगाता है, इसलिए इस पे कोई फोर्स नहीं होगा, मतलब ये अनडिफ्लेक्टेड निकल जाएगा, विचलित नहीं होगा, क्योंकि चार्ज जीरो होने की वजह से इसका फोर्स जो कि क्यूई होता है वो भी जीरो आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम हमारे सेवनटीन्थ क्वेश्चन पे। सेवनटीन्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक रॉड है 40 सेंटीमीटर लेंथ की, उसका टेम्परेचर डिफरेंस जो है वो इतना है, दूसरी रॉड बी है उस पर टेम्परेचर डिफरेंस इतना है, दोनों का area of cross section same है, तो इनमें फ्लो होने वाली हीट करंट अगर सेम हो तो आपको थर्मल कंडक्टिविटी का रेशियो बताना है। चलो बहुत सिंपल सा केस है ये तो। देखो एक रॉड ये है, दूसरी रॉड ये है, इसके अक्रॉस कितना डिफरेंस है 80 डिग्री सेंटीग्रेड का, इसके अक्रॉस कितना है 90 डिग्री सेंटीग्रेड, एरिया दोनों का सेम दिया हुआ है, ठीक है, और इनकी लेंथ आपको दी हुई अलग अलग, एक की लेंथ है 40 सेंटीमीटर और एक की लेंथ है 60 सेंटीमीटर। अब इन्होंने बोला है कि अगर इनमें हीट ट्रांसफर होने की रेट सेम है, हीट ट्रांसफर रेट जिसको अपन D Q by D T बोल देते हैं, इसको अपन हीट करंट भी बोलते हैं, इसका फॉर्मूला होता है K A delta T by L. इसका मतलब मैं दोनों की हीट करंट को इक्वल करता हूं तो ये हो जाएगा मेरे पास K one A one delta T one by L one, K two A two delta T two by L two, ठीक है। और यहाँ बेसिक फॉर्मूला मैंने लिख ही दिया। अब इसमें जब आप इसको सॉल्व करोगे तो देखो ए टू से ए वन तो कट जाएगा, के वन डेल्टा टी कितना है ए टी, लेंथ कितनी है 40 सेंटीमीटर, यह आएगा K two ninety degree centigrade और ये कितना है L2 यानी कि 60 सेंटीमीटर। अब देखो सेंटीग्रेड से सेंटीग्रेड खत्म, सेंटीमीटर सेंटीमीटर खत्म, तो आपके पास K1 K2 का रेशियो आ जाएगा। ये कितनी बार कटेगा डेटा, दो बार, ये दो बार कट गया, ये दो बार और ये तीन बार कटेगा, तो K1 by K2 कितना आ जाएगा आपका थ्री बाई फोर। अपना फर्स्ट ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, ये सेवनटीन का सॉल्यूशन नोट करें इसे। आगे आते हैं हम एटीन्थ क्वेश्चन पे। एटीन्थ क्वेश्चन में आपको mini, minimum phase difference between two SHM आपसे पूछा गया है। देखो इन दोनों का अपना अपना फेज निकाल लोगे तो आपको फेज डिफरेंस निकालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। फेज डिफरेंस कैसे निकालना है, ये दो एसएचएम का सुपरपोजिशन है। तो देखो इसमें एक्स कंपोनेंट कितना है वन बाई टू, वाई कंपोनेंट कितना है रूट थ्री बाई टू, तो इसका रिजल्टेंट किधर आएगा, वाई वन तो इधर आएगा ना, मतलब इसका जो एम्पलीट्यूड होगा ए वन वो इधर आएगा, और इसका फाइव वन एंगल कितना आएगा, ये आएगा root three by one by two से ये आएगा सिक्सटी डिग्री। भाई टेन फाइव कैसे निकालोगे, वाई बाई एक्स करोगे ना तो उससे आपको ये मिल जाएगा। अब दूसरे वाले की बात करते हैं, दूसरे वाले के लिए इधर भी कंपोनेंट वन, इधर भी कंपोनेंट वन, तो इसका जो ए टू एम्पलीट्यूड है उसका फेज एंगल फाइव टू कितना आएगा, एक्स और वाई कंपोनेंट इक्वल, इसका मतलब फाइव टू आएगा फोर्टी फाइव डिग्री, तो 45 डिग्री। अब इनका डिफरेंस आपको बताना है, तो five one minus five two, sixty minus forty five, that is fifteen degree. तो 15 डिग्री, अब 15 डिग्री में क्या आ जाएगा आपका पाई बाई ट्वेल्व, तो पाई बाई ट्वेल्व आपका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। तो 18 का ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हमारे 19 क्वेश्चन पे, एक बार यहाँ सॉल्यूशन नोट करें। 19 क्वेश्चन में आपको बोला है कि जब आप इस सिस्टम को रिलीज करते हो तो एक्सेलरेशन सेंटर ऑफ मास का क्या होगा। देखो हैवी वाला नीचे जाएगा, हल्का वाला ऊपर जाएगा, तो पहले तो दोनों का अलग अलग एक्सेलरेशन क्या आएगा, चलाने वाला फोर्स माइनस रोकने वाला फोर्स अपॉन टोटल मास, कितना आएगा टू जी बाई फोर, यानी कि जी बाई टू, ठीक है। अब इसमें ध्यान से बनाइए तो दोनों ब्लॉक का ग्राउंड के रिलेटिव एक्सेलरेशन है, हमें बताना है सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन। तो एसीएम कैसे कैलकुलेट करूंगा, एम वन यानी कि three M G by two, फिर एम टू यानी कि एम और इसके एक्सेलरेशन को मैं माइनस मान रहा हूं भाई, एक नीचे आ रहा है ना, नीचे वाले डायरेक्शन को प्लस मान लिया, ऊपर वाले को माइनस मान लिया, divide by two M plus M, तो ये कितना हो जाएगा M G upon four M, यानी कि जी बाई फोर। तो जी बाई फोर मेरा ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा नाइनटीन का। ओके, कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी पे, एक बार सॉल्यूशन नोट कर लें इसका। ट्वेंटी की बात करेंगे, ट्वेंटी में आपको एक दो एडियाबैटिक प्रोसेस रुद्धोष्म प्रक्रम दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा ग्राफ किसके लिए रहा होगा, है ना, पीवी ग्राफ। अब हमें ये पता है कि एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए जो पीवी ग्राफ का स्लोप होता है वो होता है gamma times of P by V. मतलब स्लोप किस पे डिपेंड करता है, गामा पे। और गामा का फॉर्मूला क्या होता है, गामा होता है one plus two by F, ठीक है। तो जिसका एफ ज्यादा होगा उसका गामा कम होगा, और गामा अगर कम होगा तो स्लोप भी कम होगा। ये तो बात हमें पता चल गई ना इससे। अब हमें पता है कि स्लोप किसका कम है, स्लोप वन का तो कम है किससे, स्लोप टू से। अब वन का स्लोप कम है मतलब वन का गामा कम रहा होगा, gamma one less than gamma two, मतलब एफ वन जो है वो ज्यादा रहा होगा। अब एफ डिग्री ऑफ फ्रीडम ज्यादा किसकी होती है, डिग्री ऑफ फ्रीडम ज्यादा उसकी होती है जिसमें नंबर ऑफ एटम ज्यादा हो मॉलिक्यूल में। तो यहां पे हमें पता है हीलियम के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, थ्री, ऑक्सीजन के लिए कितना होता है, फाइव, ठीक है। लेकिन जो पहला ग्राफ है वो ज्यादा डिग्री वाले के लिए आना चाहिए, तो मेरा ऑप्शन नंबर जो करेक्ट आएगा वो सेकंड आएगा, क्योंकि इसमें देखो एफ वन जो है वो इसके लिए पांच आ रहा है और एफ टू इसके लिए तीन आ रहा है, है ना, इस तरह से। और बाकी इनमें तो सेम सेम आ जाएंगे तो ये तो हो ही नहीं सकते। तो अपना ट्वेंटी का कौन सा ऑप्शन होगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट, है ना। तो यहां पे आपको स्लोप कंपेयर करना है। देखो ये ग्राफ में धीरे स्लोप आ रहा है ना, मतलब इसमें ऐसे मान लो कि दो फिसल पट्टी है, आपको यहां बिठा दिया तो आप वन वाले में धीरे फिसलोगे, टू वाले में जल्दी फिसलोगे। जिसमें फिसलने की प्रवृत्ति ज्यादा हो ग्राफ में उसका स्लोप ज्यादा होता है। तो आपका यहाँ पे ग्राफ टू का स्लोप ज्यादा है और स्लोप गामा पे डिपेंड करता है, है ना। तो इजीली ये एक इसमें माइनस साइन और आता है, पर वो माइनस साइन खाली ये ग्राफ इस तरह से आ रहा है ना, इसलिए माइनस खाली उसके स्लोप के नेचर को दिखा रहा है, बाकी आप वैल्यू के लिए डायरेक्ट गामा को कंपेयर कर लें। ओके, अब आता है एक बार सॉल्यूशन नोट कर लो। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में आपको dimension P N volume, P pressure N mole, V volume, T temperature, R gas constant दिया हुआ है। आपको एक ही डायमेंशन बतानी है। देखो सिंपल सी बात है, ये जो दिया है ना ई की पावर, वो हमेशा डायमेंशनलेस होती है। तो ए upon R T V, ये क्या होना चाहिए, डायमेंशनलेस, इसकी डायमेंशन होनी चाहिए, तो आर टी वी की डायमेंशन। अब आर क्या होता है, आर होता है P V upon R T T V, P V upon N R N T, ये आर हो जाएगा ना भाई। गैस इक्वेशन से आर क्या होता है, पी वी बराबर एन आर टी होता है, तो आर हो जाएगा P V upon N T, ठीक है। तो टी से टी काटो तो ये आपके पास क्या रहेगा, प्री वी अपॉन एन। अब प्रेशर की डायमेंशन क्या है, प्रेशर की होती है M one L minus one T minus two. Volume की क्या होती है, एल थ्री, ठीक है, और एन की क्या हो जाएगी, नंबर ऑफ, अच्छा वी का स्क्वायर आएगा ना, सॉरी, तो एल थ्री का स्क्वायर और यहाँ आ जाएगा मोल, तो ये आएगा आपके पास M one L five T minus two mole inverse. तो M one L five T minus two mole inverse, second option आपका करेक्ट आएगा ट्वेंटी वन का। ओके, नोट करें बेटा इसको। फिर आता है ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू की बात करते हैं। देखो इसमें आपको दो, एक कंडक्टर दिया हुआ है, एक सर्किट दिया है जिसमें दो एम्पियर करंट आ रही है और आपको V A minus V B पूछा है। तो देखो V A minus V B, अब दो एम्पियर करंट में ये रेजिस्टेंस कितना है, ये तो है टोटल मिला के सिक्स ओम, ये कितना है चार ओम। तो सबसे पहले मैं इधर जाने वाली करंट I one निकाल लूं और इधर जाने वाली करंट I to निकाल लूं। तो I one क्या आएगा, ये आएगा टू एम्पियर को रेजिस्टेंस के इनवर्स रेशियो में डिवाइड करना है, तो ये आएगा eight by six by four है ना, हाँ, तो two into four upon ten, तो ये जाएगा point eight ampere I one. और आई टू क्या आएगा, two into six upon four plus six, यानी कि आएगा वन पॉइंट टू एम्पियर। अब देखो डी और ए में V D minus V A, V D minus V A का मतलब क्या होगा, जो इसमें करंट जा रही है उसकी वजह से ड्रॉप आया वो I one into three, I one कितना है पॉइंट एट इंटू थ्री यानी कि टू पॉइंट फोर। इसी तरह से V D minus V B क्या होगा, ये होगा आई टू इंटू टू। भाई ये जो है ना, ये ये ड्रॉप कितना आएगा आई टू इंटू टू, और ये ड्रॉप कितना आएगा I one into three, ये प्लस ये माइनस, ये प्लस ये माइनस, तो ये है वन पॉइंट टू इंटू थ्री है ना, तो ये कितना हो जाएगा अपने पास Two point, one point two into two, sorry, तो ये भी 2.4, तो 2.4, 2.4 मतलब जैसे मान लो इस पे भी 2.4 खत्म हो गया, इस पे भी 2.4 खत्म हो गया, तो V D minus V अगर इतना, अब इन दोनों इक्वेशन को आप माइनस कर दोगे, इक्वेशन 1 में से 2 को माइनस कर दो बाई 1 माइनस 2। अब आप 1 माइनस 2 करोगे ना तो इस केस में क्या होगा, देखो 1 है V D minus V A, उसमें से आपको माइनस करना है ये V D minus V B, तो 2.4 माइनस 2.4, तो ये कितना हो जाएगा V B minus V A, ये हो जाएगा 2.4, ये तो जीरो हो जाएगा ना, तो V B minus V A zero है तो V A minus V B भी जीरो ही होगा, है ना, तो आपका जीरो आंसर आ जाएगा इसका, ये करेक्ट हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। ओके, तो यहाँ पे सिंपल करंट डिवीजन से आपको तीन, शुरुआत का 3 और शुरुआत के 2 पे ड्रॉप निकाल लो, उससे आपको ए और बी का डिफरेंस भी मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम हमारे, एक बार इसका सॉल्यूशन नोट कर लो। आगे बढ़ते हैं 23 नंबर क्वेश्चन पे कि एक चार्ज पार्टिकल है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में, मैग्नेटिक फील्ड से 45 डिग्री एंगल बनाते हुए फेंका जाता है, पिच जो है वो P है, तो रेडियस ऑफ हेलिक्स क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल सा केस है, ये मान लो मैग्नेटिक फील्ड है, पार्टिकल की इनिशियल वेलोसिटी इस तरह से थी 45 डिग्री पे, तो इसका पैरेलल कंपोनेंट वेलोसिटी का क्या आएगा, v cos 45 यानी कि v by root two. Perpendicular component क्या आएगा, v sin 45 यानी कि v by root two. अब इन दोनों कंपोनेंट्स की अगर मैं बात करूं तो इसकी वजह से जो देखो रेडियस जो होता है हेलिक्स की, वो कौन डिसाइड करता है, M V perpendicular upon Q B, यानी कि M V by root two upon Q B. Pitch कौन डिसाइड करता है, पिच डिसाइड करता है parallel component to time. Parallel component भी क्या है, we by root two, ये टाइम कितना होता है, two pi M by Q B. ठीक है, तो इसको मैं ऐसे लिखता हूं रूट टू पाई और इधर लिख दिया M V upon Q B. ठीक है, अब M V upon Q B को मैं क्या लिख सकता हूं इससे, ये हो जाएगा रूट टू इंटू are बराबर M V by Q B. तो M V by Q B की जगह मैं लिख दूंगा रूट टू इंटू are, तो ये क्या हो जाएगा two pi R is pitch. तो आर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा P by two pi, P by two pi मेरा थर्ड ऑप्शन यहाँ करेक्ट आ जाएगा 23 का। इसमें कोई कंफ्यूजन? ओके, तो ये आपका ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट। 24 की बात करते हैं।
पानी के छिड़काव करने से एक कमरे का टेम्परेचर क्यों गिर जाता है, है ना? तो इसका कारण आपसे पूछा गया कि क्यों हम जब किसी वाटर को स्प्रिंकल करते हैं तो टेम्परेचर ऑफ रूम डिक्रीज होता है। तो इसके लिए देखो, जो पानी है ना, जब आप उसको स्प्रिंकल करोगे तो वो वेपराइज होगा, है ना। अब पानी को वेपराइज होने के लिए हीट बहुत ज़्यादा चाहिए होती है। इसकी जो वेपराइजेशन की हीट है ना, वो होती है 540 कैलोरी पर ग्राम। तो एक ग्राम पानी भी अगर वेपराइज होगा तो 540 कैलोरी हीट वो लेगा, और लेगा कहाँ से वो हीट? कमरे के टेम्परेचर से। इसीलिए स्प्रिंकल करने के बाद पानी जब वेपराइज होता है वो काफ़ी हीट कमरे की एब्जॉर्ब कर लेता है वेपराइजेशन की वजह से, तो इसलिए वो कमरे के टेम्परेचर को कम कर देता है। इसीलिए कमरे में जब भी आप पानी को स्प्रिंकल करोगे तो उसकी वजह से पानी का वेपरेशन तो बढ़ेगा, तो ह्यूमिडिटी बढ़ जाएगी, बट साथ में टेम्परेचर थोड़ा रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा पानी की जो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है। और कितनी होती है? 540 कैलोरी पर ग्राम, है ना। इसको चाहो तो डेटा आप वैसे तो याद हो गए से आपको ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 25 पे। 25 में आपको यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास पूछा है विद रेस्पेक्ट टू किसके? एयर के, ठीक है। तो देखो स्नेल्स लॉ क्या कहता है? स्नेल लॉ ये कहता है म्यू ग्लास साइन, अब ग्लास में कौन सा मीडियम एंगल बनेगा? ग्लास में जो एंगल बनेगा नॉर्मल से, देखो ये लाइट रे इधर आ रही ना, ये मान लो रिफ्रैक्शन एंगल है और ये क्या था? इंसिडेंस एंगल। तो म्यू ग्लास साइन are और ये क्या हो जाएगा? म्यू एयर साइन आई। अब आपसे पूछा है ग्लास का refractive index with respect to air, यानी कि mu glass by mu air आपसे पूछा है। ये क्या हो जाएगा? Sine I by sine R. अब sine I by sine R की वैल्यू आपको बतानी है। तो देखो ये जो है, ये तो आपने 90 डिग्री एंगल बनाया हुआ है, ठीक है। ये एंगल आपका आई है, ठीक है। तो ये एंगल ये कितना बनेगा? ये बनेगा 90 माइनस थीटा। अब इन दोनों को अगर जोड़ू मैं, I plus 90 minus theta, इसको क्या होना पड़ेगा? 90 के इक्वल होना पड़ेगा ना ये पूरा एंगल तो। तो ये कितना हो जाएगा? I equals to theta. तो आई तो हो जाएगा थीटा के बराबर। इसी तरह से ये जो एंगल है आर एंगल, ये कितना हो जाएगा? 90 माइनस फाइव। अब ये ऑप्शन जो है वो कुछ तो थीटा में है, कुछ थीटा डैश में, तो एक बार देख लेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं। तो एक तो ये रिलेशन आ गया, एक इससे आ जाएगा आर बराबर 90 माइनस फाइव, ठीक है। अब 90 माइनस फाइव, ये एंगल भी 90 है ना, तो फाइव को मैं क्या लिख सकता हूँ, फाइव को मैं लिख सकता हूँ 90 माइनस फाइव डैश, तो ये क्या हो जाएगा, फाइव डैश हो जाएगा। अब यहाँ वैल्यू पुट कर दो, साइन आई की जगह रखोगे साइन थीटा और साइन are की जगह साइन फाइव डैश, तो sine theta upon sine phi dash मेरा थर्ड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा 25 में, है ना। तो थोड़ा सा यहाँ आपको ज्योमेट्री सॉल्व करनी है एंगल की, है ना, वापस समझ लेना, ये आई है और ये थीटा है, है ना, इसमें ये थीटा है और ये पूरा एंगल 90 बनना चाहिए, है ना, ये पूरा एंगल तो 90 बनना चाहिए ना, क्योंकि जो वेव फ्रंट होता है वो वेव के परपेंडिकुलर होता है, है ना। अब ये थीटा है तो ये कितना बनेगा, ये वाला एंगल बनेगा 90 माइनस थीटा। अब 90 माइनस थीटा और आई जुड़ने के बाद टोटल एंगल कितना हो जाना चाहिए, 90 हो जाना चाहिए ना। तो इस कंसेप्ट को यूज करते हुए मैंने आई निकाल लिया, थीटा के बराबर आया, और ये फाइव डैश है, है ना। तो देखो ये 90 होने की वजह से थीटा फाइव क्या हो जाएगा, फाइव प्लस फाइव डैश तो हो जाएगा 90, है ना, और एक ये और आ जाएगा फाइव प्लस are, ये भी कितना होगा 90। तो इससे आर और फाइव डैश आपस में क्या आ जाएंगे, इक्वल आ जाएंगे, ठीक है। तो आप इस तरह से थोड़ा सा ये एंगल का कंसेप्ट काम में लोगे, आपकी इजीली क्वेश्चन हो जाएगा। बाकी स्नेल लॉ तो आपको पता ही है। इसके बाद हम बात करते हैं 25 या 26 की। ये बोल रहे हैं कि एक वायर है, एक प्रति एकांक लंबाई लैम्डा वाली एक डोरी ए भुजा वाले घन में से गुजरती है, तो घन से कितना फ्लक्स जाएगा। A long string with charge per unit lambda passing through a cube of side A, the minimum flux through the cube. देखो मिनिमम फ्लक्स अगर आपको क्यूब से लेना है, है ना, तो क्यूब से उस डोरी को मैं कैसे गुजारूं ताकि उसकी मिनिमम लेंथ जो है वो इस क्यूब में से एंटर हो। तो मिनिमम लेंथ मैं अगर लेना चाह रहा हूं तो मुझे डोरी को इस तरह से गुजारना पड़ेगा ना, तो यहां से यहां तक केवल ए लेंथ जो है वो अंदर आएगी। तो फ्लक्स क्या होता है, Q enclosed by epsilon naught. अब मिनिमम लेंथ क्या आएगी, लैम्डा इंटू ए, तो Q क्या हो जाएगा, lambda into A upon epsilon naught. First option आ जाएगा 26 का। कोई कंफ्यूजन इसमें? अगला आता है 27। 27 एरर का क्वेश्चन है। आपको ये बोला है कि रेजिस्टेंस जो है तो टोटल एरर आर में कितनी होगी। देखो वी में एरर कितनी है, ये पांच आई सौ पे, तो five by hundred into hundred, ये आएगी पांच परसेंट की एरर। ये कितनी एरर आ रही, point two by ten into hundred, ये आएगी आपके पास दो परसेंट की एरर। तो आर की परसेंटेज एरर क्या आएगी, V percent plus I percent, पाँच प्लस दो सात परसेंट। आपका सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, है ना। सॉल्यूशन नोट कर ले एक बार। ट्वेंटी एट, 28 में आपको एक टाइम पीरियड दिया हुआ है टी और इसका मास एम रेडियस आर है, है ना। एक पेंडुलम दिया हुआ है, सिंपल पेंडुलम। इसके गोलक को अन्य किसी खोखले गोलक से बदल दिया जाए, इसका द्रव्यमान एम तथा त्रिज्या टू आर हो तो उसका आवर्तकाल क्या होगा। ठीक है, मतलब टाइम पीरियड पूछा है, आप केवल ऑब्जेक्ट को चेंज कर रहे हो। पहले आपने आर रेडियस का ऑब्जेक्ट लगाया था, अब आपने टू आर रेडियस का ऑब्जेक्ट लगाया है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे सिंपल सा कंसेप्ट क्या है, ये लेंथ है रस्सी की, आपने पहले आर रेडियस का ऑब्जेक्ट लगा रखा है, तो पहले का जो एल इफेक्टिव था या एल वन लेंथ जो थी पहले की, वो क्या थी, एल प्लस आर। अब आपने दूसरा बड़ा ऑब्जेक्ट लगा दिया जिसकी रेडियस कितनी, टू are. तो अब एल टू इफेक्टिव लेंथ क्या आएगी, एल प्लस टू आर। हमेशा लेंथ कहां से कहां तक लेते हैं अपन, हिंज से सेंटर तक की डिस्टेंस लेते हैं। तो ये एल टू लेंथ ये यहां तक आएगी सेंटर तक, और इसी तरह से एल वन लेंथ जो है वो यहां तक आती है इस सेंटर तक। तो एल वन एल टू आ गया ना। अब एल वन एल टू में आपको देखो इसमें एल टू जो है वो ज्यादा है किससे, एल वन से, और टाइम पीरियड क्या होता है, time period is directly proportional to root L होता है ना। इसका मतलब टी टू भी ज्यादा होगा किससे, टी वन से। तो टी टू ज्यादा होगा टी वन से, इसका मतलब कि ये हो गया मेरे पास अट्ठाईसवें का सेकेंड ऑप्शन। अगला 29 की बात करते हैं, है ना, एक बार इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। फिर 29 की हम बात करते हैं। ये बोल रहे हैं कि किसी सैटेलाइट को किसी प्लेनेट के चारों ओर एक हाइट पे उसको मोशन करवाया हुआ है, मतलब सैटेलाइट मोशन कर रहा है किसी हाइट पे, फिर आपने अचानक से प्लेनेट का मास आधा कर दिया। ठीक है, तो जैसे मान लो कि ये कोई प्लेनेट था एम मास का, इसमें कोई सैटेलाइट इस तरह से आर ऑर्बिट पे है, फिर आपने अचानक से क्या करा, इसका मास एम बाई टू कर दिया, रेडियस वही रखी अभी आपने केवल एम बाई टू कर दिया, तो क्या होगा, है ना। तो देखो इसकी जो इनिशियल स्पीड है ना, इनिशियल स्पीड ऑर्बिटल स्पीड क्या होती है, जी एम बाई are. अब जो इसकी नई ऑर्बिटल स्पीड होनी चाहिए वी ओ डैश, वो कितनी होनी चाहिए, G M by two by R, भाई root G M by R होता है ना ऑर्बिटल स्पीड का फॉर्मूला। अब ये जो ऑर्बिटल स्पीड है वो कितनी आ रही है, G M by two R, मतलब इतनी तो ऑर्बिटल स्पीड होनी चाहिए, पर उसके पास ऑलरेडी इतनी वेलोसिटी है, मतलब सैटेलाइट जो है वो अभी ऑलरेडी इस वेलोसिटी से तो चक्कर लगा ही रहा है ना, तो उसकी जो अब वेलोसिटी है वो तो इस ऑर्बिटल के बराबर है ना। इसका मतलब जो वेलोसिटी ऑफ सैटेलाइट है वो वीओ के बराबर है, जो कि वीओ डैश का कितना है, रूट टू टाइम्स है, है ना, जो कि वीओ डैश का कितना है, रूट टू टाइम्स। अब जो नई ऑर्बिटल स्पीड है उससे रूट टू टाइम वेलोसिटी पे ये पार्टिकल और सैटेलाइट जो है वो घूम रहा है। जब भी किसी घूमते हुए सैटेलाइट की ऑर्बिटल स्पीड को रूट टू टाइम्स कर देते हैं तो वो सैटेलाइट एस्केप करता है। अब यहाँ पे स्पीड पहले वाले के लिए तो ऑर्बिटल स्पीड के हिसाब से मैच कर रही थी, बट जैसे आपने मास को आधा किया, सैटेलाइट की जो स्पीड अब जो नहीं होनी चाहिए वो पहले से वन बाई रूट टू होनी चाहिए, पर उसकी स्पीड चेंज कौन करेगा, वो तो एज it is रहेगी ना, तो उसकी स्पीड तो जितनी थी उतनी रहेगी, लेकिन हमें अब one by root two times चाहिए तो वो तो होगी नहीं। मतलब अब जो वेलोसिटी है, ये जो वेलोसिटी है वो नई ऑर्बिटल स्पीड का रूट टू टाइम्स है, इस वजह से सैटेलाइट क्या करेगा, एस्केप कर जाएगा, फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, 29 का फोर्थ। फिर आगे बढ़ते हैं हम 30 पे, है ना, एक बार इसका सॉल्यूशन नोट कर लें। 30 की बात करते हैं कि धारा मापी की सुग्राहिता या सेंसिटिविटी ऑफ गैल्वेनोमीटर आप कैसे बढ़ा सकते हो। देखो इसके लिए सिंपल सा कंसेप्ट होता है सी फाइव बराबर एन आई ए बी। तो ये क्या होता है, phi by I deflection per unit ampere current, ये हो जाएगा N A B upon C. अब सेंसिटिविटी बढ़ाने का मतलब होता है कि यूनिट एम्पियर करंट पे ज्यादा डिफ्लेक्शन आना चाहिए, मतलब इसके लिए आप एन बढ़ा सकते हो, ए बढ़ा सकते हो, बी बढ़ा सकते हो, सी कम कर सकते हो। तो by increasing number of turns of coil सही बात है। पोल स्ट्रेंथ को डिक्रीज करना मतलब कि ये बोल रहा है बी घटाना, बी घटाना तो गलत हो गया। इधर बोल रहा है एन बढ़ाना, एन बढ़ाना सही बात है, ये तो सही है। फिर ये बोल रहे हैं by decreasing elasticity of wire, C को अगर इंक्रीजिंग, यहां मतलब सी को बढ़ाने की बात कर रहे हैं, सी को बढ़ाएंगे तब तो ये आंसर कम हो जाएगा। और by decreasing number of turns in coil, ये भी गलत हो गया, एन को घटाना थोड़ी, एन को तो बढ़ाना है ना। तो मेरे पास थर्ड थर्टी का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। ओके, आते हैं 31 पे। 31 में आपको बोला है कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है वो पार्टिकल नेचर को रिप्रेजेंट करता है। इसका एविडेंस क्या है, मतलब किस बात से पता लगा कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में आपको पार्टिकल नेचर कंसिडर करना चाहिए। तो सबसे पहले होता है एग्जिस्टेंस ऑफ थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, बिल्कुल सही बात है भाई, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का होना ही इस बात को रिप्रेजेंट करता है कि जो एनर्जी है वो फोटॉन्स के फॉर्म में आ रही है, ठीक है, ये सही है। फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन में समय अंतराल नहीं होना, मतलब जैसे ही आपने फोटोन डाले है ना, अगर वो सफिशिएंट एनर्जी का है तो पक्की बात है कि वो जो है हाथों हाथ इलेक्ट्रॉन को इमिट कर देता है। ये भी सही बात है कि टाइम डिफरेंस नहीं आ रहा, मतलब सफिशिएंट एनर्जी का फोटोन आते ही हाथों हाथ इलेक्ट्रॉन इमिट हो जाएगा, ये इसके लिए सही है। तीसरा है एग्जिस्टेंस ऑफ वर्क फंक्शन। देखो वर्क फंक्शन तो इस बात को रिप्रेजेंट करता है कि जो इलेक्ट्रॉन है उसको बाहर लाने के लिए आपको थोड़ी बहुत एनर्जी देनी पड़ेगी। ये तो ऑब्वियस सी बात है, अगर मान लो पार्टिकल नेचर नहीं भी मानते तो भी इलेक्ट्रॉन को बाहर आने के लिए तो एनर्जी चाहिए सही ना। और हम वर्क फंक्शन किसको बोलते हैं? कार्यफलन का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को सतह तक लाने के लिए आवश्यक ऊर्जा। तो वो तो मान लो पार्टिकल नेचर नहीं भी होता तो भी पार्टिकल के सरफेस के अंदर से इलेक्ट्रॉन लाने में तो आपको कुछ एनर्जी खर्च करनी पड़ती है ना। तो पार्टिकल नेचर की वजह से ये दो बातें जो हैं इनकी वजह से अपन को पार्टिकल नेचर मानना पड़ा। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ थर्टी फर्स्ट का करेक्ट हो जाएगा। ओके, आगे आते हैं थर्टी टू पे। थर्टी टू में क्या आएगा? एक इंडक्शन कॉइल है, इसमें टाइम टी के अकॉर्डिंग ग्राफ दिया है करंट का, तो आपको बताना है कौन सा ग्राफ इंड्यूस्ड ईएमएफ का टाइम के साथ वेरिएशन को दिखा रहा है। ठीक है, देखो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होता है? L D I by D T. Slope पे डिपेंड करेगा। अब यहाँ स्लोप जीरो है ना तो इंड्यूस्ड ईएमएफ जीरो आ जाएगा, तो ये तो ऑप्शन गलत हो गया है ना। अब यहाँ देखो स्लोप एक बार नेगेटिव एक बार पॉजिटिव है, तो नेगेटिव स्लोप पे नेगेटिव पॉजिटिव ईएमएफ आएगा और पॉजिटिव स्लोप पे नेगेटिव ईएमएफ आएगा, है ना। तो ये मेरा थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा थर्टी टू में, है ना भाई। जहाँ स्लोप नेगेटिव है वहाँ, और साथ में एक माइनस साइन और आता है लेंज रूल के साथ, minus L D I by D T. तो जब स्लोप नेगेटिव है तो ओवरऑल आंसर क्या आएगा? पॉजिटिव। जब स्लोप पॉजिटिव है तो ओवरऑल आंसर क्या आएगा? नेगेटिव। ठीक है, तो ये आपका थर्टी टू का फर्स्ट ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन, थर्टी टू का थर्ड ऑप्शन। ओके, फिर थर्टी थ्री पे बात करते हैं। आपको एक सेल सर्किट दिया हुआ है, इसमें आपको पोटेंशियल डिफरेंस बताना है एक्स और वाई के बीच में। एक्स और वाई के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस मतलब आपको इन दोनों में से किसी भी एक सेल का टर्मिनल वोल्टेज बताना है। देखो बड़ा सेल कौन है? छह वोल्ट, तो वो अपनी करंट को ऐसे फ्लो करवा देगा। तो करंट कितनी आएगी? आई होगी इसमें आठ माइनस छः, आठ प्लस दो, यानी कि दो बटा दस, यानी कि पॉइंट टू। अब इसमें जो सेल सोर्स का काम करता है उसके लिए वीटी कैसे निकालते हैं अपन? वीटी वन। ये वीटी वन क्या हो जाएगा? E one minus I R one. E one कितना है? छह, माइनस आई कितना है? पॉइंट टू इंटू टू, कितना हो जाएगा बेटा? छह माइनस पॉइंट फोर यानी कि पांच पॉइंट छह। और अगर आप ये दूसरे वाले सेल से निकालना चाहो तो वी टी टू निकाल दो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। वी टी टू ये हो जाएगा E two plus I R two, कितना हो जाएगा चार प्लस पॉइंट टू इंटू आठ, तो भी पाँच पॉइंट छः ही आएगा। और ये जो वी एक्स वाई है ना, ये जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा वो चाहे तो आप वी टी वन के बराबर लिखो, चाहे आप वी टी टू के बराबर लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में सेम ही आएगा। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ करेक्ट हो जाएगा 33 में। कोई कंफ्यूजन? फिर आते हैं हम 34 पे। 34 की हम बात करते हैं। 34 में आपको एक कंडक्टर है, एक रॉड है जिसकी लेंथ फोर एल है, उसको मिडिल पॉइंट ओ के अबाउट, अच्छा मिडिल पॉइंट नहीं है, ये पॉइंट मिड में है, लेकिन ये एक्चुअली ए ओ कितना है, एल है, और ओ सी कितना है, थ्री एल है, ये एल और ये थ्री एल, तो इसके अबाउट रोटेट करवा दिया। आपको ये बताना है कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा। देखो रोटेशन के केस में अपने पास पता है कि जो एंड पॉइंट और सेंटर होता है उसका पोटेंशियल डिफरेंस होता है half B omega L square. तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं V C minus V O. अब एक बार अपन रोटेशन में जो सेंस ऑफ रोटेशन है, है ना, उसकी वजह से पॉजिटिव एंड जो है वो इधर आएगा दोनों केस में ना, ये नेगेटिव इधर, तो इस केस में वेलोसिटी इधर जाएगी तो पॉजिटिव एंड इधर आ जाएगा। तो इस केस में अब इसको मॉड लिख देता हूं वैसे में ना, तो कोई दिक्कत नहीं, मॉड लिखने से कोई दिक्कत ही नहीं अपन को, है ना। तो या अब ठीक है अपन डायरेक्ट इसको ऐसे लिख देते हैं, तो ये आ जाएगा V O minus V C, क्या आएगा half B omega three L square. एक आएगा V O minus V A, ये आएगा half B omega L square. तो ये कितना हो जाएगा nine by two B omega L square, ये कितना हो जाएगा one by two B omega L square. अब nine by two one by two, अब देखो इसमें आपको ऑप्शन चेक करना है, V O minus V C nine by two, तो ये अपना तो गलत हो गया। V A minus V O, V A minus V O तो नेगेटिव आएगा एक्चुअली, तो ये भी गलत हो गया। V A minus V C है ना, V A minus V C के लिए मैं क्या करता हूं, इन दोनों इक्वेशन को माइनस कर दूं, ये फर्स्ट और सेकंड को माइनस कर देते हैं, तो फर्स्ट माइनस सेकंड करोगे तो V O minus V C minus of V O minus V A nine by two minus one by two B omega L square, तो ये कितना हो जाएगा four B omega L square. ठीक है, तो ये V A minus V C आ जाएगा, इसको सॉल्व करने पे क्या आएगा V A minus V C is four B omega L square, four B omega L square, इसका मतलब मेरा आंसर आ जाएगा थर्टी फोर का थर्ड ऑप्शन। कोई कंफ्यूजन इसमें? आगे बात करते हैं अपन। तो ये सिंपल इसका सॉल्यूशन नोट कर लो एक बार, है ना। आगे बढ़ते हैं 35 पे। 35 में आपको यहां पर इस लॉजिक गेट के लिए फंक्शन पूछा है, ठीक है। तो देखो ये तो है ए बार, ए और ये ए बार, उन दोनों को अपन क्या कर रहे हैं, उन दोनों को अपन नैंड गेट में दे रहे हैं। तो, तो नैंड गेट का आउटपुट तो ये आएगा ना। अब ये बुलियन लॉजिक लगाओगे तो A bar plus A bar और फिर वापस एक और बार, यानी कि ए बार प्लस ए। अब ए बार प्लस ए आप करोगे तो किसी भी चीज में उसकी उल्टी वैल्यू को, जैसे ए अगर वन होगा तो ए बार जीरो होगा, वन प्लस जीरो भी वन ही आता है, या जीरो प्लस वन भी, जैसे भी करो इसका आंसर हमेशा वन ही आएगा। तो अल्टीमेटली 35 का आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन, है ना भाई। आप ट्रुथ टेबल बना लो चाहो तो, ए और इधर वाई। तो ए को अगर मैं वन मानता हूं तो ये क्या हो जाएगा, zero plus one that is one. इसको मैं जीरो मानता हूं तो ये क्या आ जाएगा, one plus zero that is one. तो हमेशा वन ही आएगा आउटपुट, फोर्थ ऑप्शन। तो ये आपका पार्ट वन यहाँ कंप्लीट होता है, है ना। आगे बढ़ते हैं हमारे पार्ट टू पे। बच्चों हम आते हैं हमारे पार्ट बी पे। पार्ट बी में आपका क्वेश्चन नंबर 36। 36 में आपको बोला है कि किसी भी एसएचएम में, अ, जो मैक्सिमम और मिनिमम रेट है एक्सेलरेशन की वो क्या होगी। तो देखो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला एसएचएम के लिए क्या होता है, minus of omega square x, ठीक है। अब वैल्यू वाइज बात करें तो ओमेगा स्क्वायर एक्स लिख देंगे, ठीक है। अब एक्सेलरेशन में चेंज होने की रेट यानी कि D A by D T क्या हो जाएगा, omega square D X by D T, ठीक है। तो D x by D T की अगर हम बात करें, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, वेलोसिटी। वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, omega root omega square minus A square minus X square. तो ये क्या हो जाएगा, ओमेगा क्यूब, ये हो जाएगा D A by D T. अब ओमेगा क्यूब यहां पे हो गया root A square minus X square. अब इसमें हम बात करते हैं कि ये जो एक्सेलरेशन के चेंज होने की रेट मैक्सिमम वो कब आएगी। जैसे मान लो मैं x की वैल्यू रखता हूं a के बराबर, प्लस या माइनस a रखता हूं, तो d a by D T क्या आ जाएगा, जीरो, मतलब ये रेट मिनिमम है। और अगर मैं x की वैल्यू जीरो रखता हूं तो d a by D T क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा ओमेगा क्यूब इंटू ए, ये आएगा ना। तो x बराबर जीरो पे तो देखो मैक्सिमम कहाँ होगी, मैक्सिमम कहाँ होगी, x बराबर a पर, और मिनिमम कहाँ होगी, x बराबर, सॉरी मैक्सिमम होगी x बराबर जीरो पर और मिनिमम होगी x बराबर a पर। तो मैक्सिमम मतलब जीरो मतलब मीन पोजीशन और a मतलब एक्सट्रीम पोजीशन, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा इस केस में। ओके, तो बिल्कुल इजीली आप एक्सेलरेशन का फॉर्मूला लिखें, उसको डिफरेंशिएट कर दें, या आप ऐसे भी कर सकते हैं कि एक्सेलरेशन का ग्राफ टाइम के साथ बना लो, इस तरह का बनता है ना, जब फेज एंगल जीरो तो एक्सेलरेशन का ग्राफ ऐसा बनता है। अब इसमें जहां पे भी रेट पूछा जाए तो उस ग्राफ का स्लोप देखना होता है, तो स्लोप कहाँ जीरो है, देखो स्लोप जो है वो यहाँ पे जो आपकी एक्सट्रीम पोजीशन है ना, वहां स्लोप जीरो है, है ना, मतलब एक्सट्रीम पोजीशन पे एक्सेलरेशन का ग्राफ का स्लोप जीरो आ रहा है, मतलब उसकी रेट ऑफ, रेट जो है वो क्या है, मिनिमम है। तो एक्सट्रीम पोजीशन पे रेट मिनिमम है और मीन पोजीशन पे देखो स्लोप मैक्सिमम आ रहा है ना वैल्यू वाइज, तो मीन पोजीशन पे उसका स्लोप मैक्सिमम मतलब रेट ज्यादा, तो ग्राफ से डायरेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, इसके बाद आता है थर्टी सेवन पे। थर्टी सेवन में आपको एक पार्टिकल दिया हुआ है जिसको ग्रेविटेशनल फ्री रूम में फेंका हुआ है, ग्रेविटी रूम में फेंका हुआ है, और ये डिफ्लेक्ट नहीं होता है, ठीक है, और ये पार्टिकल चार्ज पार्टिकल था, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल है, देखो mg तो लगेगा नहीं, पार्टिकल को आपने फेंका उस पे mg तो यहाँ पे जीरो बोल दिया, क्यों बोल दिया, क्योंकि गुरुत्व मुक्त ग्रेविटेशनल फ्री रूम है इसलिए mg zero हो गया। अब इस पे हो सकता है इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स ऊपर लगा रहा हो, तो फिर इसका मतलब डिफ्लेक्शन नहीं आ रहा है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड भी फोर्स लगाएगा क्यूवीबी, वो डाउनवर्ड होना चाहिए। तो ऐसा हो सकता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों हो, ठीक है, ये एक पॉसिबिलिटी है। तीसरी पॉसिबिलिटी की इलेक्ट्रिक फील्ड, ये बोल रहे हैं दूसरा, पहला कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों जीरो हो, डिफ्लेक्ट नहीं है तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों जीरो होने चाहिए। लेकिन ये मस्ट बोल दिया ना, मस्ट की वजह से गलत हो गया भाई, हम कंफर्म थोड़ी कह सकते कि जीरो होंगे ही सही, हो सकते हैं, एक पॉसिबिलिटी है। जबकि यहां बोल रहा है मे बी, तो ठीक है दोनों प्रेजेंट हो सकते हैं। ये बोल रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड मस्ट बी जीरो और मैग्नेटिक फील्ड मे बी जीरो। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो वो मस्ट की वजह से गलत हो रहा है भाई, एक पॉसिबिलिटी की बात करता तो सही था, तो बोल रहे हैं कंफर्म इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो ही होगा, तो मैं तो बोल रहा हूँ इलेक्ट्रिक फील्ड हो तो भी मेरा पार्टिकल जो है बिना डिफ्लेक्ट हुए जा रहा है इस कंडीशन में, तो ये तो गलत हो गया ना स्टेटमेंट, है ना, ये भी गलत हो गया मस्ट की वजह से। ये बोल रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड में भी जीरो और ये मस्ट, ये मस्ट की वजह से सारे गलत हैं भाई, एक पॉसिबिलिटी पे हम बात कर सकते हैं, हम कंफर्म कुछ नहीं कह सकते, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा थर्टी सेवन का।
फिर आगे हम बात करते हैं 38 की। 38 में आपको बोला है कि एक गोला डोरी द्वारा ऊपर की ओर त्वरित है और डोरी की भंजक सामर्थ्य इसके भार का तीन गुना है, ठीक है। मतलब आप एक ऑब्जेक्ट को इस तरह से रस्सी से ऊपर उठा रहे हो और इसका जो टेंशन है, मैक्सिमम टेंशन जो आएगा वो उसके वेट का थ्री टाइम्स होगा, है ना। तो एम जी ये तो बोल रहे हैं इसका मैक्सिमम एक्सेलरेशन कितना आएगा, तो एक्सेलरेशन मैक्सिमम कैसे निकालोगे आप, ऊपर की तरफ चलाने वाला मैक्सिमम फोर्स माइनस रोकने वाला फोर्स डिवाइड बाय मास, कितना हो जाएगा टू जी अप। तो टू जी अप ये मेरा थर्ड ऑप्शन हो जाएगा इसका थर्टी एट का। ओके, फिर आते हैं थर्टी नाइन पे। थर्टी नाइन आपको बोला है कि एक मास जो है वो फाइव है और ये इस स्पीड से आ रहा है और एक लाइन है, है ना, उसकी इक्वेशन जो लाइन है ना उसकी मोशन की लाइन वो क्या है, y बराबर x प्लस फोर। तो y बराबर x प्लस फोर क्या हो जाएगा, स्लोप कितना रहेगा इसका, y बराबर वन एक्स प्लस फोर, मतलब स्लोप तो आ जाएगा वन और इंटरसेक्शन आ जाएगा फोर। तो इस तरह की लाइन बना दो। ये एंगल कितना बन रहा है फोर्टी फाइव और ये डिस्टेंस कितनी है वन। अब पार्टिकल जब इस लाइन पे जा रहा है तो ये पार्टिकल इस लाइन पे कहीं भी रहे, इसका एंगुलर मोमेंटम निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक इस पे परपेंडिकुलर डालना पड़ेगा, आर परपेंडिकुलर। और ये आर परपेंडिकुलर क्या आएगा, देखो ये वन है, ये भी फोर्टी फाइव बनेगा, है ना, तो ये आ जाएगा वन कॉस फोर्टी फाइव यानी कि वन बाई रूट टू। अब इसमें आपसे पूछा है कि एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, R perpendicular into M V. R perpendicular है one by root two, mass कितना है फाइव, वेलोसिटी कितनी है थ्री रूट टू, तो ये कितना हो जाएगा फिफ्टींथ, आपका आंसर हो जाएगा फिफ्टीन। ओके सॉरी ये फोर था ना, तो ये फोर का फोर बाई रूट टू करेंगे तो ये आ जाएगा आपके पास फिफ्टीन इंटू फोर सिक्सटी, तो सिक्सटी आपका थर्टी नाइन का करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा, सेकंड ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं फोर्टी पे। फोर्टी में आपको यहाँ पे एक बार इसका सॉल्यूशन नोट कर लो आप। फोर्टी में आपको यहाँ पे एक कांच की प्लेट पे साठ डिग्री पे एक रे टकराती है ना, और ये बोलते हैं कि जो रिफ्लेक्टेड रे हैं और जो रिफ्रैक्टेड रे हैं वो दोनों परपेंडिकुलर हैं आपस में, तो ये रिफ्लेक्टेड और ये रिफ्रैक्टेड, तो ये रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन एंगल और ये रिफ्रैक्शन एंगल और ये 90 बन रहा है। 90 डिग्री होने का मतलब ये हुआ कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो पक्की बात है ब्रूस्टर एंगल के बराबर रहा होगा। इसका मतलब आई बराबर क्या हो जाएगा, थीटा बी ब्रूस्टर एंगल, और ब्रूस्टर एंगल क्या होता है, टेन थीटा बी बराबर म्यू, तो ये कितना हो जाएगा, टेन सिक्सटी बराबर म्यू, तो ये हो जाएगा रूट थ्री बराबर म्यू। फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा 40 का। फिर आगे हम बात करते हैं 41 में। 41 में आपको बोला है कि एक सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट टेम्परेचर थर्मोमीटर को आपने उबलते हुए वाटर में ड्रॉप किया। जब पानी का टेम्परेचर कम करते हैं, कब तक कि फ़ारेनहाइट थर्मोमीटर 140 रीड करने लग जाए, तब उसमें सेंटीग्रेड वाले में फॉल कितना होगा। देखो सिंपल सा रीजन होता है, C by five upon F minus thirty two upon nine, यही होता है ना फॉर्मूला इसका। तो C की रीडिंग क्या आएगी, F की रीडिंग कितनी थी 140, ये हो जाएगा 1089, ये कितना आएगा 1 2 12, तो C आ जाएगा 60। अब पहले जब आपने उबलते हुए टेम्परेचर पानी में नोट किया, इसको डुबोया, तो सेंटीग्रेड की रीडिंग कितनी थी 100, फ़ारेनहाइट की रीडिंग कितनी थी 212, ये 212 से कितना आ गया 140, वो 100 से कितना आ गया, वो आया 60 पे। तो आपसे ये नहीं पूछा है कि फाइनल रीडिंग क्या होगी, वो बोलते हैं कि सेंटीग्रेड रीडिंग में कितना चेंज आएगा, तो चेंज पूछा है 100 से 60, यानी कि चेंज कितना है 40 का, आपका 41 का सेकंड ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। फिर बात करते हैं 42 की। 42 में आपको एक पोटेंशियोमीटर वायर दिया हुआ है, ए बी की इसकी लेंथ कितनी है 100 सेंटीमीटर और रेजिस्टेंस है इतना है, और आर 40 ओम और ये 40 ओम दिया हुआ है, है ना, ये 10 ओम है, बैटरी के साथ आपने जोड़ दिया। अब ई की वैल्यू आपको बतानी है, ठीक है, सिंपल सी बात है। सबसे पहले आप पोटेंशियल ग्रेडियंट निकालेंगे, क्या आएगा वी वायर बटा एल वायर, ठीक है। अब वी वायर कैसे निकालेंगे आप, देखो 10 अपॉन 40 प्लस 10 into E, voltage division method से आप वायर पे ड्रॉप निकाल लो। लेंथ कितनी है इसकी, लेंथ है 100 सेंटीमीटर, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास वन बाई फाइव, तो two by five hundred volt per centimetre, ये आ गया। अब आपको जो अननोन ईएमएफ है वो बैलेंसिंग लेंथ कितनी दे रखी है इसकी, 40 दे रखी है ना, तो x की वैल्यू लिखो टू बाई वोल्ट पर सेंटीमीटर और ये आ जाएगा 40 सेंटीमीटर।
ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास यहाँ पे, एक जीरो से एक जीरो खत्म, सेंटीमीटर सेंटीमीटर खत्म, तो आ जाएगा आठ बाई फिफ्टी, एट बाई फिफ्टी मतलब कि अब इसको सॉल्व करेंगे तो पॉइंट आएगा, ठीक है, तो ये आ जाएगा अपने पास पॉइंट का जीरो लगाएंगे तो एक बार, फिर आपका ये बचेगा तीन, तीस बचेगा तो छः, तो पॉइंट वन सिक्स, तो पॉइंट वन सिक्स मेरा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आ रहा है। ओके, तो 42 का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट। फिर आते हैं 43 पे। 43 में आपको बोला है कि किसी पार्टिकल किसी प्लेस पे जो एंगल ऑफ डिप है वो 45 है, ये इसका सही एंगल है। फिर आप जो सर्किल होता है डिप सर्किल उसको रोटेट करते हो 45 से, तो अपरेंट एंगल ऑफ डिप क्या हो जाएगा। देखो सिंपल सी बात है, ये मान लो अपने पास एक प्लेन था, है ना, इसमें ही पहले ये एच कंपोनेंट आ रहा है और ये वी कंपोनेंट आ रहा है, तो आपका जो एंगल ऑफ डिप होता है वो क्या होता है, angle of dip tan delta जो आता है वो आता है B V by B H, यही आता है बेटा। फिर इसके बाद आपने क्या करा, इस सर्किल को रोटेट कर दिया, तो इस सर्किल को रोटेट किया तो ये अब बी एच डैश आएगा ना। अब ये बी एच डैश कितना हो जाएगा, ये 45 डिग्री एंगल आपने घुमा दिया, तो नया जो टेन डेल्टा डैश आएगा वो आएगा B H dash by B V, B H cos 45 by B V, B H one by root two by B V by root two. मतलब मैं ऐसे बोल सकता हूं, अब ये पहले कितना एंगल आया था, देखो ये आया था टेन फोर्टी फाइव, सॉरी मैंने उल्टा लिख दिया ना, B V by B H आना चाहिए ना। चलो एक बार तो इसको अपन ने सॉल्व कर लिया, इसको भी करता हूं मैं रेंज। यहाँ टेन डेल्टा डैश क्या आ जाएगा, B V by B H dash, तो B V by B H by root two by B H cos forty five आएगा ना, तो अगर root two times of B V by B H. अब B V by B H की वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे, तो B V by B H कितना हो जाएगा मेरे पास, टेन फोर्टी फाइव कितना होता है, वन होता है ना, तो यहाँ वन पुट कर दो, रूट टू इंटू वन, तो रूट टू इंटू वन, तो डेल्टा डैश कितना हो जाएगा इस केस में, और डेल्टा डैश हो जाएगा टेन इनवर्स रूट टू। आपका आंसर आएगा फर्स्ट ऑप्शन, 43 का फर्स्ट। इसमें कोई कंफ्यूजन? उसके बाद हम बात करते हैं 44 की।
44 में देखो यहाँ पे एक m मास का एक बैलून है जो a acceleration से नीचे आ रहा है, इसमें से कितना मास हटा दें कि वह a acceleration से ऊपर की ओर जाने लगे। तो देखो ये मान लो एक बैलून था, इसमें कुछ मास था m, तो मास mg इसको नीचे लाना चाह रहा था, बॉयंट फोर्स जो लग रहा था हवा का इस पे वो कम था तो ये नीचे आ रहा है। तो इसमें इक्वेशन क्या बनेगी, mg minus buoyant force हवा का बराबर ma, ये पहला। फिर आपने इसी बैलून में से कुछ मास को कम कर दिया, मान लो अब मास बचा m minus delta m, लेकिन बॉयंट फोर्स तो अब भी उतना ही लगेगा ना, ये एक्सेलरेशन इसको अब ऊपर की तरफ मिल गया उतना ही। अब इक्वेशन क्या आएगी, F B minus M minus delta M G बराबर M minus delta M A. अब इसमें से आप एफ बी की वैल्यू वहाँ से उठा के डाल दो तो एफ बी क्या आ जाएगा, M G minus M A, ये वापस क्या आ जाएगा, M G plus delta M G M A minus delta M A, M G से एम जी कट जाएगा, delta M G plus A, ये आ जाएगा टू एम ए। तो डेल्टा एम क्या आएगा आपके पास, two M A G plus A, तो two M A G plus A first option मेरा 44 में आ जाएगा। ओके बेटा, सॉल्यूशन नोट करें इसका। तो पहले एम जी ज्यादा था इसलिए बैलून नीचे आ रहा था, बाहर का आपने कम किया तो अब बैलून ऊपर जाने लग जाएगा, बॉयंट फोर्स इस दौरान चेंज नहीं होगा। 45 की बात करते हैं। 45 में आपको ये बताना है कि टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन क्या होगा, इन दोनों टाइम पीरियड का रेशियो बताना है। तो देखो टाइम पीरियड का रेशियो के लिए सबसे पहले यहाँ दोनों कॉम्बिनेशन क्या है, सीरीज, तो वन अपॉन के वन क्या आएगा, one upon K plus one upon two K, तो ये आएगा थ्री बाई टू के, तो के वन इफेक्टिव आएगा टू के बाई थ्री। जबकि ये है पैरेलल कॉम्बिनेशन, तो यहाँ पे के टू क्या आएगा, के वन प्लस टू के यानी कि थ्री के। अब टाइम पीरियड क्या होता है, टाइम पीरियड होता है two pi root of M by K, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रूट के, यानी कि T one upon T two बराबर root of K two by K one. K two कितना है थ्री के, के वन कितना है टू के बाई थ्री, तो नाइन के बाई टू के तीन by three by root two, three by root two मेरा ऑप्शन आ गया, थर्ड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन। फिर इसके बाद हम बात करते हैं 46 की। 46 में आपको यहाँ पे दो इक्वल ईएमएफ ई के और अलग-अलग रेजिस्टेंस के दो सेल हैं जिनको बाहर का रेजिस्टेंस आर से आपने सीरियल सीरीज में जोड़ दिया और एक दूसरे वोल्टेज की पोलरिटी जो है वो दूसरे सेल की पोलरिटी जीरो आ रही है, तो आर की वैल्यू बतानी है। देखो सेल की पोलरिटी जीरो तब आती है जब वो एज ए सोर्स काम करता है, क्योंकि वीटी जीरो होने के लिए ईएमएफ से कम आना चाहिए ना। तो ई E R one R two R. अब देखो I current इसमें से फ्लो हो रही है तो वो दोनों में से जाएगी। अब दोनों सोर्स की तरह काम कर रहे हैं तो दोनों का टर्मिनल वोल्टेज कम होगा। VT क्या आएगा दोनों के लिए, E माइनस I R. लेकिन जिसका R ज्यादा होगा उसमें डिक्रीमेंट भी ज्यादा आएगा। R किसका ज्यादा है, R2 का ज्यादा है, तो R2 ज्यादा है R1 से, इसका मतलब V2 कम होगा V1 से, तो इसका मतलब V2 will be zero. भाई जो टर्मिनल वोल्टेज कम आ रहा है वही तो जीरो होगा, V2 कम आ रहा है V1 से तो V2 zero होगा। इसका मतलब E minus I R two will be zero. I कैसे निकालोगे, I हो जाएगा दोनों सेल का EMF R one plus R two plus total capital resistance R जोड़ दो इसमें और ये R2। Solve करोगे इसको तो ये क्या आएगा, E बराबर two E R two R one plus R two plus capital R. E से ई काटो तो R one plus R two plus capital R बराबर टू are to, तो कैपिटल आर बराबर क्या हो जाएगा R two minus R one. ये आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा। ओके, 46 में। फिर आते हैं 47 पे, यहां तक कोई डाउट किसी को बेटा? 47 में आपको यहाँ पे एक मास सेम दिया हुआ है और आपको मतलब किसके लिए मास सेंटर सेम मास के ऑब्जेक्ट और किसके लिए सेंटर ऑफ मास से जाने वाली एक्सिस के अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो मैक्सिमम आएगा, आपको ये बताना है। तो ए त्रिज्या की चकती के लिए आता है हाफ एम आर स्क्वायर, वलय के लिए क्या आता है M R square. Two A त्रिज्या की वर, पतली वर्गाकार प्लेट ये इस तरह से है, तो ये आएगा M two A square by six यानी कि फोर ना, ये आर की जगह ए रख देना यहाँ पे सब में, तो ये एम ए स्क्वायर, ये four M A square by six यानी कि कितना आएगा two by three M A square. और ये बोल रहे कि चार रोड अगर टू ए साइड का एक स्क्वायर बनाए तो उसके लिए अब थोड़ा सा ये तो प्लेट थी ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, स्क्वायर के लिए आपको थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी। देखो एक रोड ये है ना, तो ये डी डिस्टेंस क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी ए के बराबर। अब इसमें एक रोड का निकालने के लिए आपको लगाना पड़ेगा ICM, M two A square by twelve, भाई M L square by twelve होता है ना सेंटर ऑफ मास के about, plus M D square, D कितना है ए के बराबर, और ऐसी चार रोड है, तो ये आएगा आपके पास चार चार सोलह, तो ये आ जाएगा एम ए स्क्वायर सोलह बटा बारह प्लस चार, तो ये कितना आ जाएगा four plus four by three यानी कि चार तीन बारह सोलह बटा तीन, ठीक है, एम ए स्क्वायर। तो मैक्सिमम किसका आएगा, four rod forming square of side two A, fourth option, forty seven का फोर्थ। ओके, अगला आता है फोर्टी एट। फोर्टी एट में यहाँ पे आपको एक कोन दिया है और उस कोन को आपने इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया, तो आपको बताना है कि इसमें फ्लक्स क्या होगा जो इसमें इसके कर्व्ड पार्ट से जो एंटर करेगा वो फ्लक्स। तो देखो कर्व्ड पार्ट से उतना ही फ्लक्स एंटर करेगा जितना कि इस सर्कुलर पार्ट से बाहर निकलेगा, ठीक है। तो इसका भी जो इफेक्टिव क्रॉस सेक्शन एरिया है वो तो सर्किल जितना ही है ना, तो सिंपल क्या हो जाएगा, pi E into pi R square, flux होता है फाई बराबर ई इंटू ए, तो E into pi R square, तो आपका आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। हाँ, ये जरूर बोल देंगे कि इससे एंटर करता है फ्लक्स, है ना, कर्व्ड वाले पार्ट से। अगला आता है फोर्टी नाइन। फोर्टी नाइन में आपको बोला है कि साइक्लिक प्रोसेस के लिए पीवी ग्राफ क्या होगा। देखो इसको ऑप्शन को अगर क्रॉस चेक करें तो A B C A process में ए से बी क्या है, ये V T proportional to T है, मतलब प्रेशर कांस्टेंट है, यहाँ पे क्या कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, और यहाँ पे क्या है, टेम्परेचर कांस्टेंट। तो ए से बी में प्रेशर कांस्टेंट होना चाहिए, ए से बी में प्रेशर कांस्टेंट इसमें तो चल रहा है, इसमें नहीं है, इसमें है और इसमें ए से बी में प्रेशर कांस्टेंट नहीं है, ठीक है। अब मेरे पास दो बचे अभी तो ऑप्शन है ना। अब इसमें से बी से सी में वॉल्यूम कांस्टेंट होना चाहिए, यहाँ है यहाँ भी है, लेकिन वॉल्यूम कांस्टेंट है और टेम्परेचर कम हो रहा है, तो बी से सी में वॉल्यूम कांस्टेंट टेम्परेचर कम होना चाहिए। तो बी से सी में वॉल्यूम कांस्टेंट और टेम्परेचर कम होगा तो प्रेशर भी कम होगा। भाई वॉल्यूम कांस्टेंट है और टेम्परेचर कम हो रहा है तो ऑब्वियसली बात है प्रेशर भी कम होगा ना, तो ये भी गलत हो गया। अपने आप देखो ए से बी प्रेशर कांस्टेंट और वॉल्यूम बढ़ रहा है तो यहाँ भी वॉल्यूम बढ़ रहा है। बी से सी में यहाँ वॉल्यूम सेम है, टेम्परेचर कम हो रहा है तो प्रेशर भी कम हो रहा है, यहाँ टेम्परेचर भी कम हो रहा है। फिर ये टेम्परेचर कांस्टेंट और सी से ए में क्या करना है आपको, वॉल्यूम घटाना है, सी से ए में वॉल्यूम घट गया, अपना थर्ड ऑप्शन करेक्ट आ गया। तो ऐसे क्रॉस चेक करते जाओ बस ग्राफ को ही। फिफ्टी में आपको यहाँ पे एक हाइट से ऑब्जेक्ट को गिराया गया है और ये टकराने से पहले लास्ट सेकेंड में थर्टी सिक्स परसेंट डिस्टेंस कवर करता है, तो मीनार की हाइट आपको बतानी है। तो देखो थर्टी सिक्स परसेंट टोटल हाइट मान लो एच कवर कर रहा है, उसमें से पॉइंट सिक्स फोर एच तो उसने एन माइनस वन सेकेंड में कवर किया होगा और टोटल एन सेकेंड तक उसने एच कवर किया होगा, ठीक है। ये कितना टाइम है, टी बराबर एन सेकेंड और ये टी बराबर एन माइनस वन। तो देखो दो इक्वेशन बनाते हैं, एस बराबर हाफ ए टी स्क्वायर हो जाएगा ना, यहाँ पे यू तो जीरो है इसलिए तो ये आएगा एच बराबर हाफ ए एन स्क्वायर। दूसरी इक्वेशन आ जाएगी पॉइंट सिक्स फोर एच बराबर हाफ ए N minus one का स्क्वायर, ये काटो ये काटो, स्क्वायर रूट करोगे तो n minus one upon n बराबर पॉइंट एट, तो एन माइनस वन बराबर पॉइंट एट एन, तो पॉइंट टू, तो एन बराबर कितना आएगा पाँच, एन बराबर पाँच आएगा तो टी क्या होता है root two h by g होता है ना, इसको पाँच ले लो तो टू एच बाई टेन बराबर पच्चीस, तो एच बराबर एक सौ पच्चीस। फोर्थ ऑप्शन यहाँ करेक्ट आ जाएगा फिफ्टी में, तो फिफ्टी का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो ये यहाँ पे बच्चों आपका डिस्कशन कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों ने पेपर को काफी अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा। जो भी आपने यहाँ गलतियां करी उनको अच्छे से सीखें और अब NEET के लिए बिल्कुल अपनी प्रिपरेशन को पुख्ता करते जाएं। ओके बच्चों, ऑल the Best.